प्रधानमंत्री बहुत सुलझे हुए इंसान हैं, उन्होंने जो बोला है वो उनको बोलने की आवश्यकता एक्चुअली नहीं है, वो हम सबको समझना चाहिए। अभी कोरोना ने हमको सिखा दिया कि आप अगर घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं तो आप खुद सक्षम हैं तभी आप मैनेज कर पाएंगे अपना घर। आप अगर खुद सक्षम हैं कि आप एक कप चाय बना सकते हैं तभी आप चाय पी पाएंगे। तो वो वो एक बेसिक चीज़ हमको समझ में आई। लेकिन और ऊपर से अभी ये आप चीन चीन का सामना हुआ है हमारे साथ। हम जैसे देखिए पहले आए थे एक ईस्ट India कंपनी आई थी, वो उसने आके हमारे देश में सामान बेचने के लिए आए थे और उन्होंने हमको इतना गुलाम बना दिया कि हम उनके पूरी तरह गुलाम हो गए और उन उसको उससे बाहर निकलने में हमको कई सौ वर्ष लगे। तो अब क्या है, अब तो एक नहीं बहुत सारी विदेशी कंपनियां आके बैठी हुई हैं और चाइना के तो हम ऐसे जैसे गुलाम हो चुके हैं। तो ये मेरा तो एक एक बच्चे से अनुरोध है, आप देखिए, आप जरा दिवाली है तो होली है तो रंग तो विदेशी हैं, गणेश जी की मूर्ति गणेश पूजा में आप जाइए हर जगह मिलेगी आपको मेड इन चाइना। वो अरे आप घर में मिट्टी जो हमारे घर में पहले बनती थी, क्या हम वो मिट्टी का नहीं बना सकते? एक मिट्टी का बना के हम विसर्जन नहीं कर सकते? तो छोटी छोटी चीज़ें जिसके लिए हमको आश्रित होने की ज़रूरत नहीं है, हम उसके लिए भी आश्रित हैं। तो ये अगर आत्मसम्मान अगर हमारे अंदर नहीं है तो जागाना चाहिए कि आप आप ये बताइए, चाइना जो चीज़ बना रहा है वो बेच रहा है, उसकी ये हम सब जानते हैं, अरे भैया मेड इन चाइना है तो कितने दिन चलेगा, उसकी कोई गारंटी नहीं है। कोई खुद हम खुद ही कहते हैं, खुद ही कहते हैं कि अरे इसकी तो कोई गारंटी नहीं है, मेड इन चाइना है, तो फिर क्यों ले रहे हो आप ऐसी चीज़ें? जो वो कहते हैं ना कि सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए एक बार, तो ठीक है अगर हमारे देश में चीज़ बनी है तो हम उसको इस्तेमाल करें। हमें पता है हम किसके पास जा सकते हैं, वो हमें अभी लग गया कि ठीक है यूज़ करा फेंक दिया, क्योंकि हम आगे के लिए बॉदर नहीं हैं। आप एक भी सामान, एक एक सामान जो खरीदते हैं उससे आपके सैनिक के सीने में लगने वाली गोली खरीदी जाती है, ये आपको पता होना चाहिए। मेड इन India की डिमांड बहुत ज़्यादा है और अब मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी जो ऑलरेडी बिजनेस में हैं, वो ये कोशिश करें कि छोटी-छोटी चीज़ें जो चाइना में बनती हैं, जो हमारे देश में बहुत छोटे स्तर पे लोग खरीदते हैं, उनको बनाना शुरू करें, उनको बनाना शुरू करें, जिससे कि लोगों को भी एक एक विकल्प मिले कि हम अगर हमें चाइना की चीज़ नहीं लेनी है तो India का ठीक है, हमें अगर पाँच रुपये दस रुपये ज़्यादा भी देने पड़े तो हमारे पास उपलब्ध है। तो मेरा ये, हाँ, जैसे मास्क बनने लगे, बताइए पहले हम विदेशों से लेते थे, अभी देखिए मैं मेरी मेरी एक सिस्टर है, वो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन चलाती हैं, वो बच्चों को बच्चों के थी बनवा रही हैं, मैं भी उनको दे रही हूँ, हम गाँव में लोगों से बनवा रहे हैं। तो इस तरह से हम स्वावलंबी बन सकते हैं। वो पीपीई किट में बहुत बड़ी चीज़ नहीं थी जो विदेश से आ रही थी। आप मुझे बताइए, क्या हमारे देश में आज से पच्चीस तीस साल पहले क्या औरतों को चिप्स बनाने नहीं आते थे? आते थे। आज हम एक आलू के चिप्स जो जो हम पहले छील के काट के बनाते थे, वो बीस रुपए का पैकेट हम छुट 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 करके लेके आते हैं, बच्चों को फाड़ के खिला देते हैं और उसको डस्टबिन में डालते हैं, वो भी कचरा होता है। आ, पहले हर घर में आलू के चिप्स हर औरत को बनाने आते थे, सिवैयाँ हर घर में औरत को बनाने आती थी। आजकल सब रेडीमेड ले लो, क्योंकि उपलब्ध भी है और हम मेहनत भी नहीं करना चाहते, बिल्कुल मेहनत नहीं करना चाहते।
मैम, जिस तरीके से Ladakh में हमारी सेना और चीन की सेना अब आमने सामने है, तो उसी को लेकर Modi सरकार ने कहा था कि अब हमें स्वदेशी चीज़ें अपनाने की ज़रूरत है। तो कल चाइना ने आपने देखा कि किस तरीके से वो थ्रेट दे रहा था भारत को कि आप हमारी सामान का मतलब चाइनीज़ सामान का बहिष्कार नहीं कर पाओगे, तो आपको क्या लगता है इस चीज़ से?
मैडम, ये तो हमारे देश के हर बच्चे को सोचना पड़ेगा। देखिए, प्रधानमंत्री बहुत सुलझे हुए इंसान हैं, उन्होंने जो बोला है वो उनको बोलने की आवश्यकता एक्चुअली नहीं है, वो हम सबको समझना चाहिए। अभी कोरोना ने हमको सिखा दिया कि आप अगर घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं तो आप खुद सक्षम हैं तभी आप मैनेज कर पाएंगे अपना घर। आप अगर खुद सक्षम हैं कि आप एक कप चाय बना सकते हैं तभी आप चाय पी पाएंगे। तो वो, वो एक बेसिक चीज़ हमको समझ में आई। लेकिन और ऊपर से अभी ये आप चीन, चीन का सामना हुआ है हमारे साथ। हम इत-, जैसे देखिए, पहले आए थे, एक ईस्ट India कंपनी आई थी, वो उसने आके हमारे देश में सामान बेचने के लिए आए थे और उन्होंने हमको इतना गुलाम बना दिया कि हम उनके पूरी तरह गुलाम हो गए और उन, उसको, उससे बाहर निकलने में हमको कई सौ वर्ष लगे। तो अब क्या है, अब तो एक नहीं बहुत सारी विदेशी कंपनियां आके बैठी हुई हैं और चाइना के तो हम ऐसे जैसे गुलाम हो चुके हैं। तो ये मेरा तो एक एक बच्चे से अनुरोध है, आप देखिए, आप जरा दिवाली है तो, होली है तो रंग तो विदेशी हैं, गणेश जी की मूर्ति गणेश पूजा में आप जाइए हर जगह म-, मिलेगी आपको मेड इन चाइना। वो अरे आप घर में मिट्टी जो हमारे घर में पहले बनती थी, क्या हम वो मिट्टी का नहीं बना सकते? एक मिट्टी का बना के हम विसर्जन नहीं कर सकते? तो छोटी-छोटी चीज़ें जिसके लिए हमको आश्रित होने की ज़रूरत नहीं है, हम उसके लिए भी आश्रित हैं। तो ये अगर आत्मसम्मान अगर हमारे अंदर नहीं है तो जागाना चाहिए कि आप, आप ये बताइए, चाइना जो चीज़ बना रहा है, वो बेच रहा है, उसकी ये हम सब जानते हैं, अरे भैया मेड इन चाइना है तो कितने दिन चलेगा, उसकी कोई गारंटी नहीं है। कोई खुद हम खुद ही कहते हैं, खुद ही कहते हैं कि अरे इसकी तो कोई गारंटी नहीं है, मेड इन चाइना है, तो फिर क्यों ले रहे हो आप ऐसी चीज़ें? जो वो कहते हैं ना कि सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए एक बार, तो ठीक है अगर हमारे देश में चीज़ बनी है तो हम उसको इस्तेमाल करें। हमें पता है हम किसके पास जा सकते हैं, वो हमें अभी लग गया कि ठीक है यूज़ करा फेंक दिया, क्योंकि हम आगे के लिए बॉदर नहीं हैं। आप एक भी सामान, एक एक सामान जो खरीदते हैं उससे आपके सैनिक के सीने में लगने वाली गोली खरीदी जाती है, ये आपको पता होना चाहिए। जिस दिन आपके घर का कोई इंसान उस उस दिन आपको पता चलेगा कि ये क्या है, क्यों हमको करना चाहिए। तो एक जो आह हमारे अंदर से निकलती है कि हम मेड इन चाइना नहीं लें, क्यों नहीं लें? क्योंकि हम, हमें उनकी इकोनॉमी को इफ़ेक्ट करके दिखाना पड़ेगा कि हम मैटर करते हैं आपके लिए। वो कह देते हैं अरे कोई आप तो हमारे इतने गुलाम बन गए हो कि आप नहीं, नहीं रह सकते, तो हमें ये करके दिखाना है कि हम रह सकते हैं। आप Gandhi जी के टाइम में देखिए, हमारा, हम इतने ज़्यादा मजबूर हो गए थे उस देश में जिसने, जिसमें कि कितना निर्यात होता था, उस देश में ये हो गया कि हम, अ, हर चीज़ विदेशी लेने लगे, हमारे कपड़े तक विदेश जाते थे धुलने के लिए, इतनी, इतने हम मजबूर हो गए थे। फिर क्या हुआ, एक आंदोलन आया, स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी क्या था? स्वदेशी और कुछ नहीं था कि पहले खुद बनाओ और खुद इस्तेमाल करो।
उससे क्या होगा कि एकदम से आपका डिपेंडेंट जो आपका हाँ डिपेंडेंसी है वो एकदम ख़त्म हो जाएगी। उससे क्या होगा कि वो कमज़ोर पड़ जाएँगे। उनकी जब आप क्या लगता है जो विदेश में भी जो इतना पैसा जो अंग्रेज़ लोग चला रहे थे वो कहाँ हमारे देश का पैसा था? जो वो ऐश कर रहे थे वो सब हमारे देश के पैसे से कर रहे थे। चाइना अगर आज खड़ा है तो उसमें बहुत बड़ा हाथ हमारे देश का भी है। तो हमारे देश का अगर हाथ है और अगर हम जानते हैं तो हम उसको गिरा भी सकते हैं। चाइना ये गलती ना करे। अगर उनको ये है तो उनको ये समझना चाहिए कि अगर इस देश का हर बच्चा हर बच्चा अगर ये ठान ले कि मुझे चाइना की है मतलब चाइना का व्यापार मुझे बिठाना है, तो वो बस और कुछ नहीं करना है कि हमें मेड इन चाइना नहीं खरीदना। सिंपल, कोई बात नहीं, आप मत बनाइए, एक लड़ी मत लगाइए घर में दि, दिवाली पे, एक दीपक जलाइए और कुछ नहीं है। आप किसी तरह कैंडल ले लीजिए, आप चार मित्र मिलके एक दीपक जला सकते हैं, इतना तो कर सकते हैं। आप मुझे बताइए, हमारा देश पहले कितना स्वावलंबी था, कितना आत्मनिर्भर था। शादियाँ होती थी, हम कुम्हार को बुलाते थे, वो कुम्हार को बताते थे कि हमारे यहाँ इस इस डेट को शादी है, इसीलिए कुम्हार के बुला के घर में पूजा होती थी। इस डेट को शादी है तो आप हमारे यहाँ इतने लोग आएँगे, इतने बर्तन बनने हैं, तो एक कुम्हार को मजदूरी मिलती थी। आज आप कहीं गाँव में जाके देखिए, मेरा संबंध गाँव से भी है, गाँव में जाके देखिए कुम्हारों की गलियाँ खाली हो चुकी हैं, खाली हो चुकी हैं। आज अगर हम ये ठान लें कि हमारे घर में जो भी शादी होगी हम उसमें कुम्हारों से बने हुए बर्तन इस्तेमाल करेंगे, मैं कहती हूँ बहुत बहुत बिजनेस में फ़र्क पड़ेगा। आप लाइट मत यूज़ कीजिए, आप टॉर्च मत यूज़ कीजिए। पहले नहीं हम कर रहते थे क्या? पहले भी रहते थे। हमारे देश में भी बहुत कुछ बन रहा है और जब डिमांड होगी तो क्यों नहीं बनाएँगे लोग? मेड इन India की डिमांड बहुत ज़्यादा है। और अब मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी जो ऑलरेडी बिजनेस में हैं, वो ये कोशिश करें कि छोटी-छोटी चीज़ें जो चाइना में बनती हैं, जो हमारे देश में बहुत छोटे स्तर पे लोग खरीदते हैं, उनको बनाना शुरू करें, उनको बनाना शुरू करें, जिससे कि लोगों को भी एक एक विकल्प मिले कि हम अगर हमें चाइना की चीज़ नहीं लेनी है तो India का ठीक है, हमें अगर पाँच रुपये दस रुपये ज़्यादा भी देने पड़े तो हमारे पास उपलब्ध है। तो मेरा ये, हाँ, जैसे मास्क बनने लगे, बताइए, पहले हम विदेशों से लेते थे, अभी देखिए मैं मेरी मेरी एक सिस्टर है, वो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन चलाती हैं, वो बच्चों को बच्चों के थी बनवा रही हैं, मैं भी उनको दे रही हूँ, हम गाँव में लोगों से बनवा रहे हैं। तो इस तरह से हम स्वावलंबी बन सकते हैं। पीओ पीपी किट में बहुत बड़ी चीज़ नहीं थी जो विदेश से आ रही थी। आप मुझे बताइए, क्या हमारे देश में आज से 25-30 साल पहले क्या औरतों को चिप्स बनाने नहीं आते थे? आते थे। आज हम एक आलू के चिप्स जो जो हम पहले छील के काट के बनाते थे, वो बीस रुपए का पैकेट हम छुट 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 करके लेके आते हैं, बच्चों को फाड़ के खिला देते हैं और उसको डस्टबिन में डालते हैं, वो भी कचरा होता है। आ, पहले हर घर में आलू के चिप्स हर औरत को बनाने आते थे, सिवैयाँ हर घर में औरत को बनाने आती थी। आजकल सब रेडीमेड ले लो, क्योंकि उपलब्ध भी है और हम मेहनत भी नहीं करना चाहते, बिल्कुल मेहनत नहीं करना चाहते। दो रुपए की हम मैगी बच्चों को you know दो मिनट वाली मैगी खिला देंगे, पर रोटी बना के खिलाने में थोड़ा कष्ट लगेगा कि थोड़ा उसमें मसाले डाल दें और थोड़ा कुछ बना दें इंटरेस्टिंग। तो हम लोग के ज़माने में क्या था भाई, पराठे बना के रख दिए, उसमें कभी मलाई लगा ली, कभी घी लगाया, इतना याद आता है वो अब। आज हमने दुनिया की बहुत दुनिया में हम घूम लिए, सब कुछ देख लिया, लेकिन वो बचपन की वो घी लगी हुई रोटी बहुत याद आती है। तो हमें ये सब चीज़ें सीखनी पड़ेंगी अपने अपने आप को स्वावलंबी बनाने के लिए, छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर विदेशी चीज़ों से निर्भर। आप मुझे बताइए, आज हम विदेशी कंपनियों का आटा तक खाते हैं, गेहूँ गेहूँ कहाँ बन रहा है? हमारे देश में उपज रहा है। बना कौन, उसको उपजा कौन रहा है? हमारा किसान उपजा रहा है, उपजा रहा है ना। खा कौन रहा है? हम खा रहे हैं। पैसा कहाँ जा रहा है? विदेश में जा रहा है। क्या हम अपने घर का बना हुआ, अपने पास की चक्की का बना हुआ आटा नहीं खा सकते? क्या हम देश का बना हुआ टमाटर का सॉस नहीं खा सकते? वो जब टमाटर दो you know दस रुपये बीस रुपये किलो आ जाते हैं, आप उनको उबालिए, बनाइए। सबको पता है, पहले सब बनता था, सब घर में होता था, अभी आराम से अवेलेबल है ना, एक विदेश की कंपनी को पैसा भेज दो। हम अभी उसका इम्पैक्ट नहीं समझ रहे। जिस दिन हमारे हम you know handicapped हो जाएंगे पूरी तरह, जब हमारी इकोनॉमी बिल्कुल ख़राब हो जाएगी, तब हम जगेंगे। हमें जगना अभी चाहिए। अभी ये बहुत सम, अच्छा समय है हमारे देश का, बहुत अच्छा एक छवि बनी हुई है और हम सब हैं भी बहुत कॉन्फिडेंट हैं। आपने कोरोना टाइम में देखा पूरे दुनिया में इस बात की चर्चा हो रही है कि कितना अच्छा लॉकडाउन हमारे भारत देश में हुआ है उसका। और हमारे हम लोग माने जाते थे इनडिसिप्लिन के लिए, आप देखिए सबसे ज़्यादा डिसिप्लिन हम लोग हैं अभी, सबसे ज़्यादा डिसिप्लिन हम लोग हैं। तो मैं तो ये कहूँगी कि हर बच्चे को, हर एक को ये प्रतिज्ञा लेनी चाहिए कि हम अपना स्वदेशी ही अपनाएं और उसके आप विकल्प देखिए। अगर आप कोई भी चीज़ ऐसी है कि टेक्नोलॉजी जो नहीं मिल रही है उसको आप इंपोर्ट कर लीजिए, पर चिप्स बनाने की टेक्नोलॉजी तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप विदेश से आप लेके आप खाएंगे।
Thank you so much ma'am.